नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, मैं हिस्ट्री का जो है भारतीय इतिहास का पार्ट फोर लेकर आया हूं, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, पॉइंटर के तौर पर है दोस्तों, और बहुत अच्छा नोट है, सभी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। और यह पॉइंटर जो मैं बताने जा रहा हूं दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण है, वो भी आपके राजस्व लेखपाल, ANM और स्वास्थ्य कार्यकर्ता जो ग्रुप सी पोस्ट के लिए जो भी पद हैं उनके लिए यह भारतीय इतिहास बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जो भी भाई बहनें चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, जिससे यह वीडियो, यह नोट जो महत्वपूर्ण नोट है, सभी भाई बहनों तक पहुंच जाए। तो दोस्तों पहला पॉइंट है, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को साबित कदाचार या असमर्थता के आधार पर पद से हटाया जा सकता है। दूसरा पॉइंट है, सर्वोच्च न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश मीरा साहिब फातिमा बीबी। ऐसे पूछा जाता है दोस्तों कि सर्वोच्च न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी, तो ये मीरा साहब फातिमा बीबी। बहुत इंपॉर्टेंट है, हर परीक्षा में दोस्तों यह पूछा जाता है, चाहे एसएससी का हो, रेलवे का हो, कोई भी एक्स वाई जेड दोस्तों, कंपटीशन में सभी इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, संविधान निर्माण के पश्चात अब तक एकमात्र न्यायाधीश के विरुद्ध महाभियोग पद से हटाने की प्रक्रिया उन्नीस सौ बानवे तिरानवे लाई गई थी। ये दोस्तों देखिएगा, उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में श्री वी रामास्वामी जो न्यायाधीश उच्चतम न्यायालय के रहे, उनके विरुद्ध लाई गई थी, जो महाभियोग पद से हटाने की प्रक्रिया उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में की गई थी। मात्र एक ही न्यायाधीश हैं ये दोस्तों, ऐसे ही क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, सर्वोच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति हीरालाल जे कानिया थे। पूछा जाता है सर्वोच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन रहे? जे हीरालाल कानिया जी। मुख्य न्यायाधीश अजीत नाथ रे की नियुक्ति के समय वरिष्ठता के सिद्धांत पर पहली बार प्रश्न चिन्ह लगाया गया था। ऐसे पूछा जाता है कि प्रश्न चिन्ह पहली बार कब लगाया गया था और कौन से मुख्य न्यायाधीश रहे? अजीत नाथ रे की नियुक्ति के समय ये दोस्तों लगाया गया था। केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये बहुत से परीक्षाओं में पूछा गया, सेम ऐसे। केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य उन्नीस सौ तिहत्तर के वाद के पश्चात वरिष्ठ क्रम का उल्लंघन करते हुए अजीत नाथ रे को प्रधान न्यायाधीश बनाया गया था। नेक्स्ट पॉइंट है, मूल अधिकार के उल्लंघन, मूल अधिकार के उल्लंघन से संबंधित विवाद सर्वोच्च न्यायालय के प्रारंभिक और अपीलीय दोनों क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आते हैं। सर्वोच्च न्यायालय की प्रारंभिक अधिकारिता संविधान अनुच्छेद 131 में दी गई है।
सर्वोच्च न्यायालय के अपीलीय क्षेत्राधिकार चार भागों में विभाजित है। पूछा जाता है कितने भाग में विभाजित है सर्वोच्च न्यायालय के अपीलीय अधिकार, तो चार भागों में विभाजित है। पहला अधिकार है दोस्तों, आप देखिए पहला जो क्षेत्राधिकार जो है संवैधानिक मामलों में अपील, दीवानी मामलों में अपील, फौजदारी मामलों में अपील और विशेष अनुमति से अपील है। उच्चतम न्यायालय की संविधान पीठ में कम से कम पाँच न्यायाधीश शामिल होते हैं। पूछा जाता है कितने न्यायाधीश शामिल होते हैं, तो पाँच न्यायाधीश शामिल होते हैं। उच्चतम न्यायालय का परामर्शदात्री क्षेत्राधिकार अनुच्छेद एक सौ तिरालीस के अंतर्गत आता है। राष्ट्रपति को न्यायपालिका द्वारा परामर्श देने का प्रावधान संविधान के कनाडा संविधान से लिया गया है। राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दिए गए किसी परामर्श को मानने के लिए बाध्य नहीं है। सर्वोच्च न्यायालय राष्ट्रपति द्वारा किसी मामले में मांगी गई सलाह देने के लिए बाध्य नहीं है। अनुच्छेद एक सौ तिरालीस के अंतर्गत राष्ट्रपति विधि या तथा तथ्य संबंधी किसी सार्वजनिक महत्व के प्रश्न पर सर्वोच्च न्यायालय का परामर्श मांग सकता है। सर्वोच्च न्यायालय की नियुक्ति, सर्वोच्च न्यायालय की न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति संयुक्त राज्य अमेरिका के न्यायालय से की तुलना से कम न, कम है। भारत में न्यायिक पुनरावलोकन की धारणा विधि द्वारा स्थापित है। सर्वोच्च न्यायालय में न्यायिक कामकाज के लिए अंग्रेजी भाषा का प्रयोग होता है। सर्वोच्च न्यायालय का अवकाश प्राप्त न्यायाधीश भारत के किसी न्यायालय में वकालत नहीं कर सकता है। मूल अधिकारों का संरक्षण उच्चतम न्यायालय तथा उच्चतम न्यायालय दोनों, उच्च न्यायालय तथा उच्चतम न्यायालय दोनों में अधिकारिता में आता है। भारत में किसी राज्य, भारत में किसी राज्य उच्च न्यायालय की प्रथम महिला मुख्य न्यायमूर्ति कौन रही? लीला सेठ। उच्चतम न्यायालय के न्यायिक पुनरीक्षण कार्य का अर्थ है कानूनी, कानूनों की संवैधानिक वैधता का परीक्षण। उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश का वेतन कितना होता है दोस्तों? एक लाख रुपए। बहुत बार पूछा गया है ये। अब आपका जो है हाई कोर्ट उच्च न्यायालय से क्वेश्चन है, बहुत महत्वपूर्ण इसमें से पूछे जाते हैं दोस्तों, बहुत ध्यान से पढ़िएगा इसको। उच्च न्यायालय राज्य की सर्वोच्च न्यायिक अदालत होती है, यह सभी को पता है। संविधान के अनुच्छेद 214 में कहा गया है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक उच्च न्यायालय होगी। बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, अनुच्छेद 214 संविधान कहा गया है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक उच्च न्यायालय होगी। संसद को अनुच्छेद 231 के तहत यह शक्ति प्राप्त है कि वह दो या अधिक राज्यों के लिए एक उच्च न्यायालय की स्थापना कर सकती है।
सर्वप्रथम मुंबई, कोलकाता, चेन्नई उच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी। पूछा जाता है सबसे पहले किस न्यायालय की स्थापना की गई थी, तो मुंबई, कोलकाता और चेन्नई। दिल्ली संघ राज्य क्षेत्र का अपना उच्च न्यायालय है। पूछा जाता है कि अपना उच्च न्यायालय किसका है, तो दिल्ली संघ राज्य का। उच्च न्यायालय के गठन से संबंधित प्रावधान संविधान के अनुच्छेद 216 में दिए गए हैं। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति करते समय राष्ट्रपति मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति उच्चतम न्यायालय के मुख्य और न्याय न्यायाधीश तथा राज्य के राज्यपाल के परामर्श से करता है तथा अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति करते समय वह संबंधित उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश से भी परामर्श करता है। उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को पद की शपथ संबंधित राज्य का राज्यपाल या उसके द्वारा इस निमित्त नियुक्ति की व्यक्ति दिलाता है। नेक्स्ट है दोस्तों, उच्च न्यायालय का न्यायाधीश नियुक्त होने की योग्यता जो पूछा गया है कि ऐसा क्या होना चाहिए, भारतीय नागरिक हो जो बासठ वर्ष की आयु ना हो तथा दस कम से कम दस वर्ष तक न्यायिक पद धारण कर चुका हो या किसी उच्च न्यायालय या न्यायालय में लगातार दस वर्ष तक अधिवक्ता रहा हो, वही जो है उच्च न्यायालय का न्यायाधीश नियुक्त हो सकता है। न्यायाधीशों की सर्वाधिक संख्या इलाहाबाद उच्च न्यायालय में है। पूछा जाता है सर्वाधिक संख्या कहाँ है, तो इलाहाबाद उच्च न्यायालय में सर्वाधिक संख्या है। इलाहाबाद उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की अधिकतम संख्या जो है 160 स्वीकृत की गई है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश का वेतन और भत्ते राज्य के संचित निधि से दिए जाते हैं और पेंशन भारत की संचित निधि से दी जाती है। उच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को सौंपता है। ये बहुत बार पूछा गया है दोस्तों, उच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को ही सौंपता है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को साबित कदाचार असमर्थता के आधार पर संसद की अनुशंसा पर भारत के राष्ट्रपति द्वारा पद से हटाया भी जा सकता है। बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये। कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति संविधान के अनुच्छेद 223 के अंतर्गत की जाती है। उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की प्रतिमाह जो वेतन मिलता है, उच्च न्यायालय के जो मुख्य न्याय मुख्य न्यायाधीश होते हैं उनका नब्बे हज़ार रुपये होता है तथा अन्य न्यायाधीश का अस्सी हज़ार रुपये वेतन होता है। सेवानिवृत्ति के पश्चात उच्च न्यायालय का न्यायाधीश उच्चतम न्यायालय और अन्य उच्च न्यायालयों में वकालत कर सकता है। उच्च न्यायालयों को अभिलेखीय न्यायालय की अधिवक अधि अधिकारिता प्राप्त है। नेक्स्ट पॉइंट दोस्तों, उच्च न्यायालय अनुच्छेद 226 के अंतर्गत मूल अधिकारों के प्रवर्तन या किसी अन्य प्रयोजन के लिए रिट जारी कर सकता है।
S C advocate on record बनाम भारत संघवाद में सर्वोच्च न्यायालय ने यह अभिनिर्धारित किया है कि उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति और स्थानांतरण के मामले में भारत के मुख्य न्यायाधीश का निर्णय अंतिम होगा, जो वह अपने दो सहयोगियों परामर्श से करेगा। अधीनस्थ न्यायालय दोस्तों, अधीनस्थ न्यायालय से क्या क्या क्वेश्चन बनते हैं? संविधान में अधीनस्थ न्यायालय का उपबंध भाग छः में के अध्याय में दिया है, भाग छः के अध्याय छः में दिया। ये पूछा जाता है कि अधीनस्थ न्यायालय का उपबंध किस भाग और किस अध्याय में दिया गया है, तो भाग छः और अध्याय छः में दिया गया है। जिला न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है, ये बहुत बार पूछा गया है दोस्तों। जिला न्यायाधीश की नियुक्ति जो होता है राज्यपाल करते हैं। जिला संबंधित अगर आ गया तो राज्य से संबंधित यानी राज्यपाल द्वारा। अधीनस्थ न्यायालयों पर संबंधित उच्च न्यायालय का नियंत्रण होता है। अब प्रशासनिक अधिकरण है दोस्तों, देखिए प्रशासनिक अधिकरण में कौन कौन से प्रश्न बनते हैं। प्रशासनिक अधिकरण का उपबंध संविधान भाग चौदह का में है। केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण नई दिल्ली में, इसे पूछा जाता है केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण कहाँ है, तो नई दिल्ली में है। अनुच्छेद संविधान के अनुच्छेद 323 का द्वारा संसद को विधि द्वारा संघ राज्य सरकार के सेवकों की सेवा शर्तों से संबंधित विवादों से निपटाने के लिए प्रशासनिक अधिकरण की स्थापना करने की शक्ति प्रदान की गई है। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, संसद ने प्रशासनिक अधिकरण अधिनियम उन्नीस सौ पचासी में पारित। पूछा जाता है कि संसद ने प्रशासनिक अधिकरण नियम उन्नीस सौ पचासी में पारित किया था। कब पारित किया था? उन्नीस सौ पचासी में दोस्तों। इसमें दोस्तों देखिएगा आप, राज्य कार्यपालिका से संबंधित क्या-क्या क्वेश्चन बनते हैं। राज्यपाल, सबसे पहले राज्यपाल से देखा जाता है। प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा, यह संविधान के अनुच्छेद एक सौ तिरपन में कहा गया है। प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा, अनुच्छेद किसमें कहा गया? एक सौ तिरपन में। एक ही व्यक्ति को दो या अधिक राज्य के लिए राज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है। एक ही व्यक्ति को दो या अधिक राज्यों के लिए राज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है। राज्य की समस्त कार्यपालिका शक्ति राज्यपाल में ही निहित है। राज्य के समस्त कार्यपालिका संबंधित राज्यपाल के नाम से किए जाते हैं। राज्यपाल, राज्य के राज्यपाल को स्वविवेकाधिकार प्राप्त है। पूछा जाता है क्या अधिकार प्राप्त है? स्वविवेकाधिकार प्राप्त है। राज्यपाल की नियुक्ति संबंधी प्रावधान संविधान के अनुच्छेद 155 में किए गए हैं। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। पूछा जाता है कि राज्यपाल की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। किसी राज्य का राज्यपाल नियुक्त होने के लिए भारतीय संविधान के अनुसार योग्यताएँ अपेक्षित थीं कि वह भारत का नागरिक हो तथा 35 वर्ष की आयु पूरा कर लिया हो। पूछा जाता है कि राष्ट्रपति के लिए कितनी आयु होनी चाहिए? 35 वर्ष, और भारत का नागरिक होना इंपॉर्टेंट है दोस्तों।
और राज्यपाल अपना त्यागपत्र किसको सौंपता है? राष्ट्रपति को। पूछा जाता है राष्ट्र राज्यपाल अपना त्यागपत्र किसको सौंपे, सौंप सकता है? राष्ट्रपति को सौंप सकता है। राज्यपाल से दोस्तों यह क्वेश्चन जितने सब पूछे गए हैं बहुत महत्वपूर्ण हैं। जो भी भाई बहन चैनल पर नए, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि यह बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों भारतीय इतिहास का भाग चार जो मैं लेकर आया हूँ। दोस्तों लाइक करना ना भूलें, एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। सामान्यतः राज्यपाल का कार्यकाल कितना होता है? पाँच वर्ष होता है। राज्य का राज्यपाल राष्ट्रपति प्रशांत पर्यंत पद धारण कर सकता है, करता है। राज्यपाल उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के समक्ष पद की शपथ लेता है। पूछा जाता है कि राज्यपाल जो है कहाँ पर शपथ लेते हैं, कैसे, तो वह उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के समक्ष वो शपथ लेते हैं। राज्यपाल अपने पद की अवधि समाप्त हो जाने पर तब तक पद पर धारण करेंगे जब तक उसका उत्तराधिकार पद ग्रहण नहीं कर लेता है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। वर्तमान समय में राज्यपाल का वेतन एक लाख दस हजार रुपये प्रति माह है दोस्तों। वर्तमान समय में जो है एक लाख दस हजार रुपये राज्यपाल का वेतन है। राज्यपाल का वेतन राज्य की संचित निधि से भारित है, संचित निधि पर भारित है दोस्तों। क्षमा आदि और कुछ मामलों में दंडादेश के निलंबन, परिहार या लघुकरण की राज्यपाल की शक्ति से संबंधित प्रावधान अनुच्छेद एक सौ इकसठ में दिए गए हैं। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, सभी पॉइंट बहुत महत्वपूर्ण है राज्यपाल जो पढ़ाया जा रहा है परीक्षा की दृष्टि से। राज्यपाल की अध्यादेश जारी करने की शक्ति संविधान के अनुच्छेद 213 में वर्णित है। संविधान के अनुच्छेद 200 के अंतर्गत राज्यपाल को यह शक्ति प्राप्त है कि वह राज्य विधानमंडल द्वारा पारित किसी विधेयक को राष्ट्रपति के विचार के लिए आरक्षित रख सकता है। यदि राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू है तो राज्य का वास्तविक प्रधान कौन हो सकता है? राज्यपाल। अक्सर पूछा जाता है यदि राज्य में राष्ट्रपति शासन लग गया है तो वहाँ का जो है प्रधान कौन होगा? तो राज्यपाल होंगे। नेक्स्ट है, राज्यपाल पर महाभियोग नहीं लगाया जा सकता। पूछा जाता है कि किस पर महाभियोग नहीं लगाया जा सकता, तो राज्यपाल पर हम महाभियोग नहीं लगा सकते हैं। भारत के किसी राज्य मतलब उत्तर प्रदेश, भारत के किसी राज्य में तो उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला राज्यपाल कौन रही? सरोजिनी नायडू जी। बहुत बार पूछा गया दोस्तों यह क्वेश्चन। सरोजिनी नायडू जी जो है भारत के किसी राज्य यानी उत्तर प्रदेश की जो है प्रथम महिला राज्यपाल यह रही। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अभी हम मुख्यमंत्री तथा राज्य मंत्री परिषद से क्वेश्चन क्या क्या पूछे जाते हैं वह मैं आपको बता रहा हूँ। संविधान के अनुच्छेद एक सौ तिरसठ एक में यह प्रावधान दिया गया है कि राज्यपाल को उसके कार्य में सहायता व सलाह देने के लिए एक मंत्रिपरिषद होगा जिसका प्रधान मुखी मुख्यमंत्री होगा। बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों यह। मुख्यमंत्री तथा अन्य मंत्रियों की नियुक्ति बारे में उपबंध संविधान के अनुच्छेद एक सौ चौंसठ एक में दिए गए हैं।
राज्य मंत्री राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत पद धारण करते हैं। राज्य मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से राज्य की विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं। सामान्यतः राज्यपाल राज्य विधानसभा में बहुमत प्राप्त दल के नेता को मुख्यमंत्री पद की नियुक्ति कराता है। मुख्यमंत्री तथा अन्य मंत्रियों की पद और गोपनीयता की शपथ जो है राज्यपाल दिलाते हैं। राज्य से संबंधित है दोस्तों। राज्य मंत्रिपरिषद के सदस्य अपना त्यागपत्र राज्यपाल को देते हैं। जैसे राज्य के मंत्रिपरिषद जो रहते हैं सदस्य वगैरह जो है वह त्यागपत्र किसको देते हैं? राज्यपाल को देते हैं। राज्यपाल मुख्यमंत्री की सलाह के बिना किसी मंत्री को बर्खास्त कर सकता है। राज्यपाल के पास इतना अधिकार है दोस्तों कि मुख्यमंत्री के सलाह के बिना ही किसी भी मंत्री को वह बर्खास्त कर सकते हैं। किसी राज्य की पहला मुख्यमंत्री जो कौन रही? श्रीमती सुचेता कृपलानी जी रहीं। किसी राज्य की पहला मुख्यमंत्री जो है सुचेता कृपलानी जी रहीं। और सुचेता कृपलानी उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री रहीं। यह जो है पूछा जाता है कि सुचेता कृपलानी जो है उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री थी। और भारत की पहली दलित महिला मुख्यमंत्री जो पूछा जाता है दोस्तों सुश्री मायावती उत्तर प्रदेश। ठीक है, किसी राज्य के सर्वाधिक समय तक, सर्वाधिक समय तक मुख्यमंत्री रहने वाला व्यक्ति कौन है? देखिए दोस्तों साफ साफ दिया है इसमें, ज्योति बसु कलकत्ता यानी पश्चिम बंगाल। सबसे सर्वाधिक समय तक मुख्यमंत्री कौन रहे? ज्योति बसु जी रहे, कलकत्ता पश्चिम बंगाल। राज्य महाधिवक्ता से क्या क्या क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों ये देखिएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 165 में राज्य महाधिवक्ता संबंधी प्रावधान दिए गए हैं। राज्य सरकार का प्रथम विधि अधिकारी राज्य का महाधिवक्ता होता है। राज्य के महाधिवक्ता की नियुक्ति राज्य का राज्यपाल करता है। महाधिवक्ता राज्य के राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत पद धारण करते हैं। और इसमें दिया है राज्य के महाधिवक्ता को राज्य विधानमंडल का सदस्य ना होते हुए भी उसकी कार्रवाइयों पर भाग लेने का अधिकार होता है, किंतु मत देने का नहीं होता है। राज्य विधानमंडल से क्या क्वेश्चन बनता है दोस्तों? राज्य विधायिका राज्यपाल विधानसभा विधान परिषद से मिलकर बनती है। पूछा जाता है कि राज्य विधायिका जो है किस किस से बनती है, तो राज्यपाल से बन, राज्यपाल से, विधानसभा से और विधान परिषद से मिलकर जो है राज्य विधायिका बनती है। इसमें देखिए दोस्तों ये क्या पूछा है कि बिहार, बिहार, महाराष्ट्र, जम्मू कश्मीर, कर्नाटक, उत्तर प्रदेश तथा आंध्र प्रदेश राज्य में विधान परिषदें हैं। इसमें पूछा है कि बिहार, महाराष्ट्र, जम्मू कश्मीर, कर्नाटक व उत्तर प्रदेश तथा आंध्र प्रदेश में विधान परिषद है। पूछा जाता है ऐसे ही दोस्तों, विधान परिषद कहाँ कहाँ है? तो बिहार, महाराष्ट्र, जम्मू कश्मीर, कर्नाटक व उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश में विधान परिषदें हैं।
किसी राज्य की विधान परिषद की अधिकतम सदस्य संख्या उस राज्य के विधानसभा के सदस्यों की कुल संख्या के एक तिहाई एक बटे तीन नहीं होनी चाहिए, ये पूछ रहा है दोस्तों। राज्यपाल राज्य विधान परिषद के एक बटे छः सदस्य को मनोनीत करता है। पूछा जाता है राज्यपाल जो है राज्य विधान परिषद के कितने सदस्यों को मनोनीत करता है, तो एक बटे छः सदस्यों को मनोनीत करता है। राज्यपाल साहित्य, विज्ञान, कला, सहकारी आंदोलन तथा समाज सेवा क्षेत्र में ख्याति प्राप्त व्यक्तियों को राज्य विधान सभा परिषद राज्य विधान परिषद के लिए मनोनीत करता है। विधान परिषद की सर्वाधिक सदस्य संख्या कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में। विधान परिषद की कितनी है दोस्तों? सौ सदस्य हैं। कितने हैं? सौ सदस्य लगभग। इसमें पूछा है, देखिए विधान परिषद की सर्वाधिक सदस्य संख्या जो है उत्तर प्रदेश में है। आप लोकसभा का देखेंगे तो भी जो है उत्तर प्रदेश में है, और राज्यसभा से देखेंगे तो भी जो है उत्तर प्रदेश में ज़्यादा संख्या है सदस्यों की दोस्तों। विधान परिषद का सदस्य बनने के लिए व्यक्ति की आयु कम से कम तीस वर्ष होनी चाहिए। ये भी बहुत पूछा गया, बहुत बार पूछा गया दोस्तों। विधान परिषद का सदस्य बनने के लिए व्यक्ति की आयु कितनी होनी चाहिए? तीस वर्ष होनी चाहिए। और विधान परिषद के सदस्य छः वर्ष के लिए चुने जाते हैं। जैसे पूछा जाता है राज्यसभा वाला पूछा जाता है, तो ऐसे विधान परिषद और राज्यसभा का दोनों का जो है छः वर्ष के लिए चुने जाते हैं। विधान परिषद के सदस्य छः वर्ष के लिए चुने जाते हैं। विधान परिषद के एक तिहाई सदस्य प्रति दूसरे वर्ष पद मुक्त हो जाते हैं। विधान परिषद कोई नहीं भंग कर सकता है। विधान परिषद को कोई यह भंग ही नहीं होती है दोस्तों, कोई भंग नहीं कर सकता विधान परिषद को। विधान परिषद अपने सदस्य द्वारा सभापति एवं उपसभापति का चुनाव करती है। बहुत बार पूछा गया है। विधानसभा सदस्यों का अधिकतम संख्या 500 हो सकती है। विधानसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? 500 हो सकती है दोस्तों। किसी राज्य के विधानसभा में न्यूनतम 60 सदस्य हो सकते हैं। उत्तर प्रदेश के विधानसभा के सदस्यों की संख्या सर्वाधिक 404 है दोस्तों, और 403 चुने हुए तथा एक राज्यपाल द्वारा मनोनीत आंग्ल भारतीय होते हैं। और देखिएगा इसमें भारत के दिल्ली व पांडिचेरी दो संघराज क्षेत्र में विधानसभा है। और राज्य विधानसभा का सदस्य बनने के लिए व्यक्ति की आयु कम से कम 25 वर्ष होनी चाहिए। पूछा जाता है राज्य विधानसभा का सदस्य बनने के लिए व्यक्ति की आयु कम से कम 25 वर्ष होनी चाहिए। बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बार पूछा गया है दोस्तों। सामान्यतः विधानसभा की अवधि पाँच वर्ष होती है। और पहले जो क्या था दोस्तों, इसके पहले जब जम्मू कश्मीर जो है पूरा जो था उसमें, अब तो अलग हो गया है ना। अब जो है जम्मू कश्मीर का जो है जो भी हुआ है उसमें अब देखिएगा, अब पहले क्या था विधानसभा की अवधि उसमें पूर्व का जब पूछेगा तो उसमें आप छः वर्ष लगा सकते थे। ठीक है दोस्तों, पहले क्या था, इसके पहले जम्मू कश्मीर राज्य विधानसभा जो है कि ये अवधि छः वर्ष रही।
विधानसभा अवधि उस तिथि को प्रारंभ होती है जिस तिथि को पहली बैठक होती है। विधानसभा को पाँच वर्ष की अवधि के पूर्व राज्यपाल विघटित कर सकता है। ये पूछ रहा है कि विघटित कब, पूर्व राज्यपाल कब तक विघटित कर सकता। और राज्य विधानमंडल के सदस्यों को शपथ जो है राज्यपाल या उसके द्वारा नियुक्त कोई व्यक्ति दिलाता है। आम चुनाव के बाद, आम चुनाव के बाद राज्यपाल विधानमंडल की पहली बैठक को संबोधित करता है। विधानसभा अध्यक्ष व उपाध्यक्ष चुनाव विधानसभा के सदस्य करते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों देखिएगा, राज्य विधानसभा का अध्यक्ष अपना इस्तीफा जो है विधानसभा उपाध्यक्ष को सौंपता है। विधानसभा में कोई धन विधेयक राज्यपाल की अनुमति से पेश किया जा सकता है। इसमें दिया है विधानसभा में कोई धन विधेयक जो है राज्यपाल की अनुमति से पेश किया जा सकता है। तो दोस्तों जो ये भारतीय इतिहास में आप लोगों को बताया हूँ आज, बहुत ही महत्वपूर्ण है, परीक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। जो भी भाई बहनें चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आगे जो है नवंबर में आप लोगों का मेंस परीक्षा होने जा रहा है स्वास्थ्य कार्यकर्ता का और ANM का, स्वास्थ्य विभाग से संबंधित जो भी पद हैं वो सब होंगे। 9212 पद के फॉर्म मेंस जो है, जो भी भाई बहनें पेट पीईटी जो है क्वालिफाई कर लेंगे उनके लिए जो है बहुत बढ़िया मौका है। ANM, स्वास्थ्य कार्यकर्ता और राजस्व लेखपाल, ये तीनों पद जो है दोस्तों जल्द ही आपको देखने को मिलेंगे और इसका फॉर्म जो है जहाँ तक है लास्ट अक्टूबर तक अप्लाई कर दिया जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। जो भी भाई बहने चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, क्योंकि यह नोट जो है बहुत ही महत्वपूर्ण नोट है। धन्यवाद।